आप सभी को नमस्ते। क्लास नाइन्थ की फिजिक्स में जो चैप्टर मोशन हमने शुरू किया था, आज के इस लेक्चर में हम उस पर बेस्ड कुछ numerical आपको यहाँ कराएंगे। ठीक है, सबसे पहला हमने यहाँ लिखा हुआ है, a train starting from rest attains a velocity of 72 kilometre per hour in 5 minutes, assuming that the acceleration is uniform. ठीक है, अब आप देखें, assuming that the acceleration is uniform, ये मानते हुए कि एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है, इसका मतलब क्या हुआ, इससे हमें क्या फ़ायदा मिलेगा कि जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है तो हमने जो पिछले लेक्चर में equation Of Motion पढ़े हैं, तीन equation Of Motion पढ़े, उसको हम यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, फिर क्या है, find the acceleration and the distance travelled by the train for attaining this velocity. मतलब हमसे एक्सेलरेशन और डिस्टेंस पूछ रहा है। ठीक है, एक बार आप खुद ट्राई करें। अब देखें यहाँ जब एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म है तो हम अपने तीन equation लगा सकते हैं, उनको लिख लेते हैं। V equal to U plus A T, S is equal to U T plus half A T square, V square is equal to U square plus two A S. ठीक है, अब हम देखें कि क्या-क्या हमारे पास गिवन है और क्या पूछ रहा है, उस आधार पर हम सेलेक्ट कर लेंगे कि किस equation की मदद से हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। अप्रोच यही रहेगी। A train starting from rest, मतलब इनिशियल वेलोसिटी u zero है। ठीक, फिर क्या है, attains a velocity of 72 kilometre per hour, यानी v 72 kilometre per hour है। ठीक, इन 5 मिनट्स, मतलब t 5 minute है। ठीक है ना। अब तो क्वेश्चन ही बचा, क्या पूछ रहा है, ए पूछ रहा है एक्सेलरेशन एंड the distance, और ऐसे लिख लें ए क्वेश्चन मार्क और एस, ये दो चीज़ें हमसे पूछ रहा है। ठीक, अब देखें आप कि टाइम यहाँ दिया हुआ है मिनट में और वेलोसिटी दी, दी हुई है किलोमीटर पर आवर में। तो ऐसा करते हैं, सबको एसआई यूनिट में बदल लेते हैं। क्या करेंगे, 5 मिनट दिया हुआ है, इसको सेकंड में बदल लेते हैं। 1 मिनट में 60 सेकंड, तो 5 मिनट में 5 गुणे 60 सेकंड, 5 गुणे 60 सेकंड कितना हो जाएगा ये, छः पंजे तीस और जीरो तीन सौ, तीन सौ सेकंड। ठीक है, वेलोसिटी को अब मीटर पर सेकंड में कैसे बदलेंगे, पिछले लेक्चर में हमने बताया, मतलब इसी, अ, चैप्टर के एक लेक्चर में हमने बताया है, v equal to seventy two kilometre per hour है। किलोमीटर पर आवर से जब मीटर पर सेकंड में जाना हो तो हम पाँच बटे अट्ठारह का गुणा कर लेते हैं, यानी बहत्तर, बहत्तर गुणे पाँच बटे अट्ठारह। हाँ, अट्ठारह चौक का बहत्तर और पाँच चौक बीस, मतलब v जो है वो अगर आप लिखें तो v आपका है बीस मीटर पर सेकेंड। ठीक है, अब देखें सबसे पहले a के लिए क्या करेंगे। A निकालना है हमें, u दिया है, v दिया है और t दिया है, वो equation है हमारे पास पहला ही वाला। V तो लिखेंगे from v equal to u plus a t. V क्या, v क्या दिया हुआ है ट्वेंटी, u क्या है ज़ीरो, ठीक है, a तो पूछ ही रहा है और t दिया हुआ है तीन सौ, यानी a into three hundred. इससे हमें मिला क्या, a equal to twenty upon three hundred. इसको आप कैलकुलेट करेंगे तो ये जीरो जीरो और ये एक बटा पंद्रह, एक बटा पंद्रह यूनिट क्या हो जाएगी, सबको हमने ऐसा यूनिट में बदला है, इसको मीटर पर सेकंड में कर लिया था, इसको सेकंड में कर लिया था, तो यहाँ आ जाएगी मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ये हो गया। दूसरे में क्या करेंगे, क्या पूछ रहा है, डिस्टेंस ट्रेवल, तो डिस्टेंस यानी एस निकालना है हमें। अब हमारे पास ए भी है, वी पहले से ही था, यू भी पहले से था और टी भी पहले से था। दूसरा equation लगा लेते हैं, हमें लगता है उससे हो जाएगा। S is equal to U T plus half A T square. चूंकि यू देखिए ज़ीरो दिया हुआ है तो यू टी वाला पूरा टर्म ज़ीरो हो जाएगा, ये पूरा जो है ये ज़ीरो हो जाएगा क्योंकि you zero है। ठीक है, अब बचा half A T square. A की ए अभी अभी हमने निकाला one upon fifteen, T square, तो टी क्या निकाला हमने तीन सौ, तीन सौ का स्क्वायर। अब घबराने वाली इसमें कोई बात नहीं है। ठीक है, हाफ इंटू वन अपॉन ये फिफ्टीन, तीन सौ का स्क्वायर, तो आप ऐसे करें ये हो जाएगा तीन, तीन का स्क्वायर नौ और ये दो जीरो है तो चार जीरो हो जाएगा, ये आ गया आपका नब्बे हज़ार। ठीक है, अब आप इसको भाग दें तो पंद्रह छक्का नब्बे, ठीक, यानी छः हज़ार, और ये दो से तो ये हो गया तीन हज़ार, तीन हज़ार। यूनिट क्या रहेगी, सबको हमने एसआई में बदला हुआ तो तीन हज़ार मीटर। अब तीन हज़ार मीटर लिखने से अच्छा है कि हम इसी को तीन किलोमीटर लिख दें, क्योंकि एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर आप जानते हैं पहले से। ठीक है, ये भी हो गया, यानी दोनों चीज़ें हमें मिल गई। आंसर हमारा क्या है, ए आया है one upon fifteen metre per second square और एस आया है तीन किलोमीटर। ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन सॉल्व। आप चाहें तो अब देख, सॉल्यूशन देखने के बाद फिर एक बार खुद से ट्राई करिए, खुद सोचिए। ठीक, तो अब हम अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। हाँ, तो यहाँ पर हमने दूसरा क्वेश्चन लिया है आपके लिए, तीनों इक्वेशंस फिर से यहाँ पर लिख दिए हैं। A car accelerates uniformly from 18 kilometre per hour to to 36 kilometre per hour in 5 second. Calculate the acceleration and the distance covered by the car in that time. अब फिर से आप देखें, ए कार एक्सेलरेट्स यूनिफॉर्मली, मतलब हम इन तीनों इक्वेशंस को लगा सकते हैं। ठीक है, क्या क्या पूछा है, एक्सेलरेशन पूछा है और डिस्टेंस कवर्ड पूछा है। ठीक है, बता लेंगे भाई। एक्सेलरेट कैसे हुई है, from 18 kilometre hour, kilometre per hour to 36 kilometre per hour. एक बार आप खुद ट्राई करें, काफ़ी हिंट हमने दे ही दिए हैं। तो आप देखें गिवन में है फ्रॉम 18 किलोमीटर पर आवर, मतलब जो इनिशियल वेलोसिटी थी वो 18 किलोमीटर पर आवर की थी, तो u की वैल्यू क्या हो गई, 18 किलोमीटर पर आवर। फ्रॉम इतना टू इतने, मतलब फाइनल वेलोसिटी 36 किलोमीटर पर आवर इतने तक पहुंची, कितनी देर में, 5 सेकंड में। ठीक है, अब आप क्या करेंगे, u दिया है, v दिया है, t दिया है और a को पूछ रहा है, यही ना। पहला equation लगा देते हैं। हम्म, पहला तो from v equal, v equal to u plus A T. अब आप देखें यहाँ टाइम सेकंड में है और वेलोसिटीज दी हुई हैं किलोमीटर पर आवर में। ठीक, तो देखो आप दो चीज़ें कर सकते हैं, या तो इसकी यूनिट मीटर पर सेकंड में कर लो और इसकी भी यूनिट मीटर पर सेकंड में कर लो, हम्म, फिर पुट कर दो, या फिर आप क्या कर सकते हैं, इसको लिख लें, v equal to u plus A T है, इसको हम लिख सकते हैं v minus u is equal to A T, इसी को हम लिख सकते हैं V minus U upon A, sorry A तो पूछा है, इक्वल टू ए और अपॉन में टी, अपॉन में टी यहाँ ला सकते हैं। अब जो ये v minus you है इसको आप सीधे भी घटा सकते हैं और घटा के फिर यूनिट चेंज कर देना, हम्म, ऐसे भी आप कर सकते हो। जैसे v minus you हमने निकाला, v minus you, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स माइनस एटीन, मतलब एटीन किलोमीटर पर आवर। अब इसको आप मीटर पर सेकंड में बदल लीजिए। कैसे बदलेंगे? तो किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में जाना है, पाँच बटे अट्ठारह का गुणा कर लीजिए, अट्ठारह से अट्ठारह ये कैंसिल हो जाएगा, बचा पाँच, ये हो गया पाँच मीटर पर सेकंड। दूसरी चीज हम जो कह रहे थे वो ये थी कि इसको आप मीटर पर सेकंड में करें तो कैसे होगा, किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में जाना है, पाँच बटे अट्ठारह गुणा कर देंगे, अट्ठारह में पाँच बटे अट्ठारह गुणा करोगे तो क्या आएगा, पाँच आएगा। इसमें करोगे तो क्या आएगा, छत्तीस गुणे पाँच बटे अट्ठारह, तो अट्ठारह से छत्तीस कटा दो बार और दो गुणे पाँच यानी दस। ये v है ये u है, v minus you क्या आ जाएगा, दस माइनस पाँच, यही तो आया है। तो आप घटा करके यूनिट बदलें या यूनिट बदल के घटाएं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये भी वेलोसिटी ही आएगी। ठीक है, आपको जो ठीक लगता है वो वाला आप तरीका अपना सकते हैं, हमने दोनों बता दिया। तो v minus you हमारा क्या आया है, पाँच। समय कितना लगा था t, पाँच सेकंड, यहाँ भी हमने लिखा हुआ है वैसे पाँच सेकंड। तो पाँच से पाँच, एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर। ठीक हो गई बात। अब क्या पूछ रहा है, the distance covered by the car in that time. तो अब हमारे पास क्या क्या है, ए भी है, ए भी आ गया अब वन है, यू भी है, वी भी है, टी भी है, क्या चाहिए, एस। तो देखें क्या सेकंड में यूज कर सकते हैं, यू है, टी है, हाफ तो हाफ है, ए निकाल लिया अभी अभी, टी भी है, मतलब हम यूज कर सकते हैं। तो करते हैं, यू की वैल्यू क्या आई, पाँच। यहाँ पर आप अट्ठारह पुट नहीं करेंगे, अगर सब कुछ मीटर, मीटर और सेकंड में और मीटर पर सेकंड में ऐसे पुट कर रहे हैं तो तब इंडिविजुअल आपको बदलना होगा। ठीक है, टी क्या हो जाएगा, पाँच सेकंड दिया ही है, तो five into five plus half, A की वैल्यू आपने अभी निकाली वन, टी स्क्वायर, टी दिया है पाँच, यानी पाँच का स्क्वायर जो कि होता है पच्चीस, तो ये आ गया पाँच गुणे पाँच पच्चीस प्लस पच्चीस बटा दो, इसका मतलब पच्चीस प्लस पच्चीस बटा दो, पच्चीस बटा दो क्या हो जाएगा, बारह दशमलव पाँच, ट्वेल्व पॉइंट फाइव, और ये ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव plus twelve point five कितना हो गया, थर्टी सेवन पॉइंट फाइव, और यूनिट क्या हो जाएगी, डिस्प्लेसमेंट है, सब एसआई में है, मतलब मीटर हो जाएगी। ठीक, क्या क्या हमारे आंसर आए? पहला हमसे एक्सेलरेशन पूछा गया था, वो आया one metre per second square, unit लिखी कि नहीं हमने? हाँ। दूसरा पूछा गया था डिस्प्लेसमेंट, वो हमारा आया thirty seven point five metre में। ठीक है, ये भी हो गया सॉल्व। अब फिर आप वीडियो को पॉज करके सॉल्यूशन देखने के बाद एक बार फिर से ट्राई करिए, देखें आपसे हो पाता है या नहीं। ठीक, अब लेते हैं हम लोग अगला क्वेश्चन। हाँ, तो यहाँ हमने तीसरा क्वेश्चन ले लिया। The brakes applied to a car produce an acceleration of six metre per second square in the opposite direction of motion. ध्यान दीजिएगा, ब्रेक लगाया गया है और मोशन के अपोजिट एक एक्सेलरेशन डेवलप हुआ ब्रेक लगाने के कारण, जो कि है six metre per second square का। If the car takes two second, दो सेकंड का टाइम लगा, to stop, to stop after the application of brake, यानी ब्रेक लगाने के बाद दो सेकंड का समय लगा गाड़ी को रुकने में। Calculate the distance it travels during this time, मतलब आपने जब ब्रेक अप्लाई किया तो दो सेकंड का समय लगा रुक, गाड़ी को रुकने में, तो रुकते रुकते वो कितनी डिस्टेंस चल गई ये बताना है हमें। ठीक, अब यहाँ ध्यान देने वाली बात ये है, पूछा क्या हमसे, कैलकुलेट द डिस्टेंस। ठीक है, आप देखें कि जो कह रहा है कि एक्सेलरेशन डेवलप हुआ six metre per second square का, वो ब्रेक लगाने पे हुआ, मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में हुआ, मतलब ए इसको माइनस में लेंगे। क्यों? क्योंकि ये जो एक्सेलरेशन डेवलप हुआ ये मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में हुआ, अपोजिट डायरेक्शन ऑफ मोशन। तो हमने बताया था कि ए जो है वो निगेटिव लिया जाएगा। अच्छा, if the car takes two second, मतलब टी जो है वो दो सेकंड है, दो सेकंड लगा है। कैलकुलेट डिस्टेंस, माने हमें ए दिया है और टी दिया है, एक चीज और दी है लेकिन वो छिपी हुई है, जानते हैं क्या? गाड़ी क्या लिखा है, if the car takes two second to stop after the application of brake, यानी अंतिम जो बात है वो ये है कि गाड़ी अंत में रुक गई, मतलब उसकी जो फाइनल वेलोसिटी है वो ज़ीरो है, मतलब v की वैल्यू ज़ीरो है। अगर आप ये सोच लेते हैं तो ये क्वेश्चन कर लेंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अब डिस्टेंस पूछ रहा है। अब देखें ए दिया है, टी दिया और वी दिया है, क्या अप्लाई कर सकते हैं? इसको करेंगे तो इसमें u है, u तो हमारे पास नहीं है। इसको अगर हम करते हैं, अच्छा उसमें s भी तो नहीं है, हमें जो चाहिए वही नहीं निकल पाएगा। S इसमें है, लेकिन u की वैल्यू हमारे पास नहीं है, बाकी सब है, t है, a है। नीचे देखें तो यहाँ पर s है, ठीक, v भी है हमारे पास, a भी है, s तो निकालने के लिए, और u नहीं है हमारे पास। अब हम क्या करें, तो ऐसा करते हैं, पहला equation ले लेते हैं, v equal to u plus A T वाला, सिंपल है, इसमें कोई ज़्यादा कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी। उसकी मदद से हम s तो नहीं निकाल सकते, लेकिन u निकाल सकते हैं। और एक बार हमने u निकाल लिया तो इसके यूज से हम s निकाल लेंगे, ठीक। U निकलने के बाद आप इसकी भी हेल्प ले सकते हो, इसकी हेल्प से आप s निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें यह बात आएगी कि फिर आपको दो जगह स्क्वायर करना पड़ेगा। अगर आप स्क्वायर कर लेते हैं तो ठीक है, कर लीजिए, वही कर लीजिए, नहीं तो s वाले से कर लीजिए। कैलकुलेशन आपको जहां इजी समझ में आए उसको अप्लाई कर लो। तो आप देखें इसमें एक अच्छी बात है कि यूनिट बहुत ज़्यादा चेंज नहीं करनी है, तो इस तरह के पचड़े में हम नहीं पड़ेंगे। From v equal to u plus A T, v zero है, ठीक है, ज़ीरो इक्वल टू you, ये तो हमें इसी से प्राप्त करना है, प्लस ए दिया हुआ है माइनस सिक्स, टी कितना दिया है टू, यानी यहाँ से आया क्या, ये माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, इस माइनस ट्वेल्व को हम इधर ले आते हैं, तो u equal to आ गया ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड। ये हमसे पूछा ही नहीं है, हमसे पूछा तो डिस्प्लेसमेंट है, तो अभी हमारा क्वेश्चन बाकी है। अब आप देखें इस equation से अगर हम करें s is equal to U T plus half A T square से, तो u आ गया हमारे पास बारह, t जो है वो दो सेकंड दिया हुआ है, प्लस हाफ माइनस सिक्स, ठीक, टी स्क्वायर, टी दो है तो दो का स्क्वायर चार, फोर हो गया, बारह दूना चौबीस, ये दो से ये दो, ये हो गया माइनस बारह, आ गया प्लस बारह मीटर, ठीक। यहाँ से भी आप निकाल सकते हैं, और अगर आप दूसरे equation से निकालना चाहो तो भी निकाल सकते हो, v square equal to U square plus two A S. तो we square zero है, यू क्या है, अच्छा यू तो हमने निकाला ना यहाँ से बारह, बारह का स्क्वायर एक सौ चौवालीस प्लस टू ए क्या है माइनस सिक्स, ठीक है, एस तो हमें निकालना ही है। अब क्या करें, अब इस चौ-, एक सौ चौवालीस को उधर, इसको इधर ले आते हैं, तो माइनस छः गुणे दो माइनस बारह इंटू एस, इधर आके प्लस बारह S is equal to one forty four, यानी S is equal to one forty four divided by twelve, जिसका मतलब बारह मीटर।
थोड़ी सी कैलकुलेशन वो हुई, ज़्यादा फर्क नहीं है। आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं, यही कर लो, लेकिन इसको तो करना ही पड़ेगा, पहले वाले को तो करना ही पड़ेगा क्योंकि आपको यू चाहिए। ठीक है, तो आज हमने यहाँ पर तीन क्वेश्चंस को सॉल्व किया ताकि हम और अच्छे से चीज़ों को समझ सकें। देखिए आपने क्वेश्चन से क्या पाया कि जब ब्रेक लग के एक्सेलरेशन हो रहा था तो उसको हम क्या कहते हैं, रिटार्डेशन, इसलिए हमने ए की वैल्यू यहाँ निगेटिव ली। ठीक है, और एक चीज़ क्या ध्यान दी कि कार जो है अंत में रुक जा रही है, तो हमने वी ज़ीरो ले लिया। अगर आप ये नहीं सोच पाएंगे तो क्वेश्चन नहीं होगा। ठीक है, तो प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी लगता है कि हमें सब कुछ आता है, लेकिन जब आप क्वेश्चन करेंगे तो कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखेंगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में, फिर कुछ नया सीखेंगे, कुछ नया जानेंगे। तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।